हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब कुशल होंगे। आइए आज आपका अध्याय प्रायिकता को आगे और पढ़ते हैं। पहले अध्याय में हमने सीखा था घटना ई की सैद्धांतिक या परंपरागत प्रायिकता पी ई को निम्नलिखित रूप में परिभाषित किया जाता है। पी ऑफ ई बराबर ई के अनुकूल परिणामों की संख्या बटा प्रयोग के सभी संभावित परिणामों की संख्या, जहां हम कल्पना करते हैं कि प्रयोग के सभी परिणाम समप्रायिक हैं। हमने ये भी सीखा था एक निश्चित या निर्धारित घटना की प्रायिकता एक होती है, एक असंभव घटना की प्रायिकता शून्य होती है। घटना ई की प्रायिकता एक ऐसी संख्या पी ऑफ ई है कि वो शून्य और एक के बीच में होती है। ठीक है, आइए अब आपकी प्रश्नावली के प्रश्न हल करते हैं। एक पिगी बैंक में 50 पैसे के 100 सिक्के हैं, रुपए एक के 50 सिक्के हैं, रुपए दो के 20 सिक्के हैं और 5 रुपए के 10 सिक्के हैं। यदि पिग्गी बैंक को हिलाकर उल्टा करने पर कोई एक सिक्का गिरने के परिणाम संप्रायिक हैं तो इसकी क्या प्रायिकता है कि वह गिरा हुआ सिक्का 50 पैसे का होगा और दूसरा 5 रुपए का नहीं होगा। ठीक है, तो 50 पैसे के सिक्के हमारे पास कितने हैं? 100 हैं और 1 रुपए के सिक्के 50 हैं और 2 रुपए के सिक्के 20 हैं। आइए देखते हैं, रुपए 5 के सिक्के कितने हैं? 10। तो कुल सिक्के कितने हुए? 100 प्लस 5 प्लस 20 प्लस 10, तो 180 सिक्के हुए। हमें निकालनी है प्रायिकता 50 पैसे के सिक्के की। प्रायिकता को हम प्रोबेबिलिटी भी कहते हैं। पी 50 पैसे के सिक्के बराबर होंगे 50 पैसे के सिक्के बटा कुल सिक्के, यानी 100 बटा 180। इसको हम ऐसे काट सकते हैं और 2 से 2 पंजे 10 और 2 को 9 से गुना करेंगे तो आएगा 18, तो 5 बटा 9। इसी प्रकार प्रायिकता 5 रुपए के सिक्के की बराबर होगी 5 रुपए के सिक्के बटा कुल सिक्के, यानी 10 बटा 180।
इसकी प्रायिकता होगी एक बटा अट्ठारह। हम जानते हैं कि पी ई प्लस पी नहीं ई बराबर एक होता है, इसलिए प्रायिकता रुपये पाँच के सिक्के प्लस प्रायिकता पाँच रुपये के सिक्के नहीं, दोनों बराबर है एक, तो एक बटा अठारह प्लस पी पाँच रुपये के सिक्के नहीं बराबर है एक, यानी पी पाँच रुपये के सिक्के नहीं बराबर हुआ एक माइनस एक बटा अठारह। अब देखिए ये हो जाएगा एक माइनस एक बटा अठारह। इसको हम हल करेंगे तो अठारह माइनस एक बटा अठारह जो होगा सत्रह बटे अठारह। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न करते हैं। गोपी अपने जल जीवा कुंड यानी एक्वेरियम के लिए एक दुकान से मछली खरीदती है। दुकानदार एक टंकी जिसमें पाँच नर मछली और आठ मादा मछली हैं में से एक मछली यादृच्छिक उसे देने के लिए निकालती है। इसकी क्या प्रायिकता है कि निकाली गई मछली नर मछली है? देखिए नर मछली कितनी है? पाँच और मादा मछली कितनी है? आठ। तो कुल कितनी मछली हुई? पाँच प्लस आठ यानी तेरह। तो प्रायिकता नर मछली की क्या होगी? नर मछली बटा कुल मछली यानी पाँच बटा तेरह। आसान है ना? आइए आगे देखते हैं। संयोग यानी चांस के एक खेल में एक तीर को घुमाया जाता है जो विश्राम में आने के बाद संख्याओं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ में से किसी एक संख्या को इंगित करता है। यदि से सभी परिणाम संप्रायिक हों तो इसकी क्या प्रायिकता है कि यह तीर इंगित आठ को करेगा, एक विषम संख्या को करेगा, दो से बड़ी संख्या को करेगा, नौ से छोटी संख्या को करेगा? इसके हम हल देखते हैं। हमारे पास कुल संख्याएं कितनी हैं? आठ। ये देखिए यहाँ पर आठ संख्याएं हैं। अब इनको हम देखते हैं। आठ की आवृत्ति कितनी है? एक। तो प्रायिकता आठ की क्या होगी? आठ की आवृत्ति बटा कुल संख्याएं यानी एक बटा आठ। विषम संख्याएं हम जानते हैं एक, तीन, पाँच और सात होती हैं। तो कुल विषम संख्याएं कितनी हुई? एक, दो, तीन, चार। ठीक है, तो प्रायिकता एक विषम संख्या बराबर हुई कुल विषम संख्याएं बटा कुल संख्याएं यानी चार बटा आठ। इसको हम एक बटा दो भी लिख सकते हैं।
दो से बड़ी संख्याएँ, तो हम दो को एक और दो को छोड़ देंगे, तीन चार पाँच छः सात आठ, ये हो गई छः। तो कुल दो से बड़ी संख्याएँ हुई छः और प्रायिकता दो से बड़ी संख्याएँ हम लिखेंगे, दो से बड़ी संख्याएँ बटा कुल संख्याएँ कितनी हुई? छः बटा आठ, यानी तीन बटा चार। नौ से छोटी संख्याएँ ये तो सारी होती हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। कुल नौ से छोटी संख्याएँ आठ हैं, तो प्रायिकता नौ से छोटी संख्या बराबर होगा कुल नौ से छोटी संख्याएँ बटा कुल संख्याएँ, यानी आठ बटा आठ बराबर हुआ एक। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए आगे देखते हैं। एक पासे को एक बार फेंका जाता है, निम्नलिखित को प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। पहला है एक अभाज्य संख्या, दूसरा है दो और छः के बीच स्थित कोई संख्या, तीसरा एक विषम संख्या। पासे को एक बार फेंकने से कुल परिणाम क्या क्या आते हैं? एक दो तीन चार पाँच और छः। इसमें अभाज्य संख्याएं कौन कौन सी हैं? दो तीन और पाँच। तो प्रायिकता एक अभाज्य संख्या की क्या होगी? कुल अभाज्य संख्याएं बटा कुल संख्याएं, यानी तीन बटा छः, जिसको हम एक बटा दो लिख सकते हैं। इसमें दो और छः के बीच स्थित संख्याएं कौन कौन सी हैं? तीन चार और पाँच। तो प्रायिकता दो और छः के बीच स्थित संख्या क्या होगी? तीन बटा छः यानी एक बटा दो। विषम संख्याएं ये होती हैं एक तीन और पाँच। तो प्रायिकता एक विषम संख्या बराबर होगी कुल विषम संख्याएं बटा कुल संख्याएं, यानी तीन बटा छः, जिसको हम एक बटा दो भी लिख सकते हैं। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। बावन पत्तों की अच्छी प्रकार से फेंटी गई एक गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है। ताश के पत्ते तो आप जानते हो। निम्नलिखित को प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। लाल रंग का बादशाह, दूसरा है एक फेस कार्ड अर्थात तस्वीर वाला पत्ता, जिसको हम फेस कार्ड भी कहते हैं। लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता, फिर है पान का गुलाम, हुकुम का पत्ता और एक ईंट की बेगम। ठीक है बच्चों, आइए गड्डी में कुल कितने पत्ते होते हैं? बावन पत्ते होते हैं। और लाल रंग के कुल बादशाह एक पान का और एक ईंट का, तो इस तरीके से कितने हुए? दो। तो प्रायिकता लाल रंग का बादशाह बराबर हुआ दो बटा बावन यानी एक बटा छब्बीस। दूसरा था तस्वीर वाले कुल पत्ते। हमें पता है किनमें तस्वीर होती है? तीन पान के होते हैं, तीन हुक्म के, तीन चिड़ी के और तीन ईंट के। इस प्रकार तीन प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन कितने हुए? बारह। तो प्रायिकता तस्वीर वाला पत्ते की क्या होगी? बारह बटा बावन यानी तीन बटा तेरह। पान के कुल गुलाम कितने हैं? एक, यानी प्रायिकता पान का गुलाम हम लिखेंगे बराबर है एक बटा बावन। ठीक है। हुक्म वाले कुल पत्ते कितने होते हैं? तेरह। तो प्रायिकता हुक्म का पत्ता बराबर होगा तेरह बटे बावन, जिसको हम एक बटा चार भी लिख सकते हैं। ईंट की बेगम वाले कुल पत्ते कितने होते हैं? एक। तो प्रायिकता एक ईंट की बेगम बराबर हुई एक बटा बावन। अगला प्रश्न देखते हैं। ताश के पांच पत्तों ईंट का दहला, गुलाम, बेगम, बादशाह और इक्का को पलट करके अच्छी प्रकार फेंटा जाता है। फिर इनमें से यादृच्छा एक पत्ता निकाला जाता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि यह पत्ता एक बेगम है? आइए देखते हैं। यदि बेगम निकाल दी जाती है तो उसे अलग रख दिया जाता है और एक अन्य पत्ता निकाला जाता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि दूसरा निकाला गया पत्ता एक इक्का है या फिर एक बेगम है? कुल पत्ते हमें पता है कितने हैं? ईंट का दहला, गुलाम, बेगम, बादशाह और इक्का, ये कितने हुए? पाँच। ठीक है, तो इन पांच पत्तों में से कुल पत्ते कितने हैं? बेगम के कुल पत्ते कितने हैं? एक। ये देखिए, तो प्रायिकता एक बेगम वाला पत्ते की क्या होगी? एक बटा पाँच। बेगम को अलग रखने पर कुल पत्ते अब कितने बचे हमारे पास? चार। तो बेगम को अलग रखने पर इक्के के कुल पत्ते एक हैं, इसलिए प्रायिकता एक इक्के की क्या हुई? एक बटा चार। बेगम को अलग रखने पर बेगम के कुल पत्ते कितने बचे? शून्य। तो प्रायिकता एक बेगम की क्या हुई? शून्य बटा चार यानी शून्य। अगला प्रश्न देखते हैं। किसी कारण बारह खराब पेन और 132 अच्छे पेनों में मिल गए हैं।
केवल देखकर यह नहीं बताया जा सकता कि कोई पेन खराब है या अच्छा है। इस मिश्रण में से एक पेन यादृच्छा निकाला जाता है। निकाले गए पेन की अच्छा होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। खराब पेन कितने हैं? बारह। और अच्छे पेन कितने हैं? एक सौ बत्तीस। तो कुल पेन कितने हुए? एक सौ चवालीस। ठीक है, तो प्रायिकता अच्छे पेन की क्या होगी? कुल अच्छे पेन बटा कुल पेन, तो एक सौ बत्तीस बटा एक सौ चवालीस यानी ग्यारह बटा बारह। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखें। बीस बल्बों के एक समूह में चार बल्ब खराब हैं। ठीक है, कुल बीस हैं, उनमें से चार खराब हैं। इस समूह में से एक बल्ब यादृच्छा निकाला जाता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि एक बल्ब खराब होगा? मान लीजिए पहले इसमें निकाला गया बल्ब खराब नहीं है और ना ही इसे दोबारा बल्बों के साथ मिलाया जाता है। अब शेष बल्बों में से एक बल्ब यादृच्छा निकाला जाता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि वह बल्ब खराब नहीं होगा? आइए बच्चों, अब इसका हल समझते हैं। खराब बल्ब कितने हैं? चार। और कुल बल्ब कितने हैं? बीस। तो प्रायिकता खराब बल्ब की कैसे निकालेंगे? कुल खराब बल्ब बटा कुल बल्ब। तो कितने हैं? चार बटा बीस। इसको देखिए ऐसे काट देंगे तो कितना आएगा? एक बटा पाँच। यदि निकाला गया बल्ब खराब नहीं है और ना ही इसे दोबारा बल्बों के साथ मिलाया जाता है तो अच्छे बल्ब कितने बचे अब? पंद्रह, क्योंकि जो खराब नहीं है यानी अच्छे बल्ब कितने बचे? पंद्रह। और कुल बल्ब कितने हैं? उन्नीस, क्योंकि एक को तो निकाल दिया है हमने। तो प्रायिकता खराब नहीं बल्ब की क्या होगी? कुल खराब नहीं बल्ब बटा कुल बल्ब, यानी पंद्रह बटा उन्नीस। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए आगे देखते हैं। एक पेटी में नब्बे डिस्क हैं जिन पर एक से नब्बे तक संख्याएँ अंकित हैं। यदि इस पेटी में से एक डिस्क यादृच्छा निकाली जाती है तो इसकी प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि इस डिस्क पर अंकित होगी दो अंकों की एक संख्या, दूसरा है एक पूर्ण वर्ग संख्या और तीसरा है पाँच से विभाज्य एक संख्या। अब कुल संख्याएँ तो हम जानते हैं एक से लेकर नब्बे तक हैं, तो नब्बे संख्याएँ हैं। दो अंकों की कुल संख्याएँ कितनी होंगी? हमें इसमें से नब्बे में से कितने निकाल देने हैं? वो निकाल देने हैं जिन पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ।
क्योंकि ये एक अंकों वाली संख्याएँ हैं तो हमने इनको हटा दिया। नब्बे में से नौ घटा देंगे तो कितने होंगे? इक्यासी। तो दो अंकों की कुल संख्याएँ कितनी हुई? इक्यासी, दस से लेके नब्बे तक। ठीक है, तो प्रायिकता दो अंकों की एक संख्या क्या होगी? दो अंकों की कुल संख्याएँ, तो इक्यासी बटा नब्बे कितनी हुई? नौ बटा दस। नौ से काट देंगे देखिए तो नौ बटा दस आ जाएगा। अगला है पूर्ण वर्ग की कुल संख्याएँ। ये बहुत ही प्यारा प्रश्न है। इसमें एक से लेकर नब्बे तक पूर्ण वर्ग की कुल संख्याएँ, ये देखिए इसमें एक का वर्ग एक हुआ, दो का वर्ग हुआ चार, तीन का वर्ग हुआ नौ, चार का वर्ग हुआ सोलह, ऐसे पाँच का वर्ग हुआ पच्चीस, छः का वर्ग हुआ छत्तीस, इसी प्रकार सात का वर्ग हुआ उनचास, आठ का वर्ग हुआ चौंसठ और नौ का वर्ग हुआ इक्यासी। ठीक है, दस का वर्ग सौ हो जाएगा और हमें तो नब्बे तक ही लेना है। इस प्रकार हमारे पास कितनी संख्याएँ हुई ये? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। ठीक है, तो प्रायिकता पूर्ण वर्ग की संख्या की क्या होगी? नौ बटा नब्बे यानी एक बटा दस। पाँच से विभाज्य कुल संख्याएँ, आप देखिए हमें एक से लेकर नब्बे के बीच में वो संख्याएँ देखनी है जो पाँच से विभाज्य हैं, यानी पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन, साठ, पैंसठ, सत्तर, पिचहत्तर, अस्सी, पिचासी और नब्बे। तो इस प्रकार से आप गिनेंगे तो ये अठारह संख्याएँ हैं। तो प्रायिकता पाँच से विभाज्य एक संख्या क्या होंगी? अठारह बटा नब्बे, यानी इसको काट देते हैं दो बटा दस और फिर से काटेंगे तो एक बटा पाँच, तो हमारे पास प्रायिकता आएगी एक बटा पाँच। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं आपके लिए गृह कार्य। पहला प्रश्न, बावन ताशों की एक गड्डी में से एक कार्ड निकाला जाता है। कार्ड का ईंट का इक्का ना होना घटना ई है। ई के अनुकूल परिणामों की संख्या है। आपके पास चार विकल्प हैं। पहला विकल्प है ए चार, दूसरा विकल्प है बी तेरह, तीसरा विकल्प है सी अड़तालीस और चौथा विकल्प है डी इक्यावन।
दूसरा प्रश्न 400 अंडों के एक संग्रह में से एक खराब अंडा प्राप्त करने की प्रायिकता शून्य दशमलव शून्य तीन पाँच है। इस संग्रह में खराब अंडों की संख्या है। पहला ऑप्शन आपके पास ए विकल्प है सात, दूसरा विकल्प है बी चौदह, तीसरा विकल्प है सी इक्कीस और चौथा विकल्प है डी अट्ठाईस। आगे प्रश्न ले लेते हैं। प्रश्न संख्या तीन, कोई लड़की यह परिकलित करती है कि उसके द्वारा एक लॉटरी में प्रथम पुरस्कार जीतने की प्रायिकता शून्य दशमलव शून्य आठ है। यदि 6000 टिकट बेचे गए हैं तो उस लड़की ने कितने टिकट खरीदे हैं? पहला विकल्प है ए चालीस, दूसरा विकल्प है बी दो सौ चालीस, तीसरा विकल्प है सी चार सौ अस्सी और चौथा विकल्प है डी सात सौ पचास। अगला प्रश्न, किसी थैले में कुछ टिकट हैं जिन पर एक से चालीस तक संख्याएँ अंकित हैं। इसमें से या यादृच्छिक रूप से एक टिकट निकाला जाता है। इसकी प्रायिकता की निकाले गए इस टिकट की संख्या पाँच का एक गुणज हो निम्नलिखित है। पहला विकल्प है ए एक बटा पाँच, दूसरा विकल्प है बी तीन बटा पाँच, तीसरा विकल्प है सी चार बटा पाँच और चौथा विकल्प है डी एक बटा तीन। अगला प्रश्न, किसी व्यक्ति से एक से सौ तक की संख्याओं में से एक संख्या चुनने को कहा जाता है। इस संख्या के अभाज्य संख्या होने की प्रायिकता क्या होगी? पहला विकल्प है एक बटा पाँच, दूसरा विकल्प है छः बटा पच्चीस और तीसरा विकल्प है सी एक बटा चार और चौथा विकल्प है डी तेरह बटे पचास। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या छः, किसी स्कूल में पाँच सदन ए, बी, सी, डी और ई हैं। किसी कक्षा में तेईस विद्यार्थी हैं जिनमें से चार सदन ए से हैं, आठ सदन बी से हैं, पाँच सदन सी से हैं, दो सदन डी से तथा शेष सदन ई से हैं। ठीक है, इनमें से एक विद्यार्थी को कक्षा का मॉनिटर बनाने के लिए चुना जाता है। चुने गए इन विद्यार्थियों के सदनों ए, बी और सी से ना होने की प्रायिकता क्या होगी? पहला विकल्प है ए चार बटा तेईस, दूसरा विकल्प है बी छः बटा तेईस, तीसरा विकल्प है सी आठ बटा तेईस और चौथा विकल्प है डी सत्रह बटा तेईस। ठीक है बच्चों, प्रश्न बहुत सरल हैं, करिएगा, रोचक भी हैं। अब हम सारांश देख लेते हैं।
हमने देखा घटना ई की सैद्धांतिक या परंपरागत प्रायिकता PE को निम्नलिखित रूप में परिभाषित किया जा सकता है। P of E बराबर है E के अनुकूल परिणामों की संख्या बटा प्रयोग के सभी संभावित परिणामों की संख्या, जहां हम कल्पना करते हैं कि प्रयोग के सभी परिणाम समप्रायिक हैं। हमने ये भी सीखा कि एक निश्चित या निर्धारित घटना की प्रायिकता एक होती है। एक असंभव घटना की प्रायिकता शून्य होती है। घटना ई की प्रायिकता एक ऐसी संख्या है P of E है कि P of E शून्य और एक के बीच में होती है, यानी शून्य से बड़ी या बराबर और एक से कम या बराबर। ठीक है। और बच्चों, हमने ये भी सीखा कि वह घटना जिसका केवल एक ही परिणाम हो, एक प्रारंभिक घटना कहलाती है। किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकता का योग एक होता है। हमने ये भी देखा कि किसी भी घटना ई के लिए P of E plus P of not E बराबर एक होता है, जहां ई घटना ई नहीं को व्यक्त करता है। ई और ई not E पूरक घटनाएं कहलाती हैं। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। धन्यवाद।